हेलो एव्रीवन वेल्कम टू मैं चैनल क्रेटर लावन्या पटेल आज इस वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि मैं किस तरह से इजी तरीके से काजल अप्लाइ करती हूं आइस पर बिना देर किये चलिए अब अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं सु फ्रेंड्स यहां मैं यूज कर रही हूं ब्लू हैवन का काजल जिसकी रेंज 15-20 की बीच में होती है आप कोई भी काजल यूज कर सकते हैं सबसे पहले मैं काजल अपनी बॉटम लाइन पर अप्लाए करूंगी बॉटम लाइन पर काजल लगाने के बाद आख को क्लोज करकर मैं आई लिट पर थोड़ा सा प्रेस करूंगी जिससे की टॉप लाइन पर भी काजल लग जाए इसी तरह से मैं दूसरी आईस पर भी काजल को अप्लाए करूंगी अभी मैंने पतला काजल लगा कर दिखाया है जिनको पतला काजल लगाना पसंद है अब मैं काजल अपनी टॉप लाइन पर अप्लाई कर रही हूँ आईब्रोज को उपर पुल करकर आपको काजल लगाना है जिससे की ये टॉप लाइन बॉटम लाइन पर लग जाएगा जैसे की आप देख सकते हैं कि काजल को मैंने टॉप लाइन और बॉटम लाइन पर कवर कर लिया है पिरंण्स आपको अगर पतला काजल पसंद या पतला लगाई मोटा पसंद मोटा लगाई कर यह तो मैं अपने काजल यहां पर थोड़ाँ सा मोटा लगाऊंगी इसी तरह से दोनों आखो के काजल को हम बराबर कड़ लेंगे अब मैं आईस क्लोज करकर आई लिट को प्रेस करूँगी जिससे की टॉप लाइन और बॉटम लाइन पर काजल लग जाए ऐसा करने से आई लाइनर और मसकारा के ज़रूत नहीं पड़ेगी अब मैं काजल को आउटर कॉर्णर पर अप्लाई करूँगी जिससे की थोड़ा सा विंग बन जाए और आईस की शेप और ज़्याजा सुन्दर लगेगी इसी तरह से मैं दूसरी आईस पर भी शेप दे दूँगी काजल की हैप से अगर आपको वीडियो अच्छे लगती है तो मैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक शेर कॉमेंट भी जरूर कीजिएगा यहाँ पर मैंने ब्लू हेवन का काजल क्यों यूज किया है यह मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगे ओके फ्रेंड सो अब हम मिलते अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई लॉट्स अफ लव टेक केर बाई बाई